मार्केट में रुपया बनाने से पहले आपको मार्केट में रुपया बचाना सीखना चाहिए। हेलो दोस्तों, stock market paradise में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जिसका कि आईपीओ आपको रिसेंटली देखने को मिला है। ये आपको नवंबर एटीन्थ को देखने को मिला था। ये आईपीओ का साइज जो था बहुत बड़ा था, इंडिया का बिगेस्ट आईपीओ इसे बोला गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े साइज में ये आया था। लेकिन क्या होता है कि जो आईपीओ की लिस्टिंग होती है ये नाइन परसेंट डिस्काउंट पे होती है। जब आईपीओ आया तो बहुत ज़्यादा ऐसा चल रहा था कि बहुत ज़्यादा इसमें सब्सक्रिप्शन होगा और बहुत ही ऊपर जाने वाला है, लिस्टिंग गेन बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। लेकिन उसके अपोजिट इसमें चीज़ देखने को मिली कि नाइन परसेंट डिस्काउंट पे देखने को मिला। डिस्काउंट क्या होता है कि नाइन परसेंट के लॉस पे देखने को मिला। इसी मान लीजिए इशू प्राइस है दो हज़ार रुपये, लेकिन ये लिस्ट होता है पंद्रह सौ रुपये पे। तो इस तरीके से हमें देखने को मिला। बीएसई और एनएसई दोनों पर ये लिस्ट हुआ था और जो ओवरऑल बुकिंग टाइम्स था ये one point nine percent times subscribe किया गया था। इनिशियली तो ये शेयर बहुत ज़्यादा फेलियर साबित हुआ क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्काउंट में देखने को मिला। देखिए जितना ज़्यादा प्राइस होगा, मान लीजिए अगर पाँच हज़ार रुपये का कोई शेयर आता है, आईपीओ आता है और उसमें अगर दस परसेंट का ही डिस्काउंट देखने को मिल गया तो फिर पाँच सौ रुपये तो गायब हो गए। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगर जितना बड़ा साइज होगा उतना ही ज़्यादा हमें नुकसान भी हो सकता है। तो जिस आईपीओ की हम बात कर रहे हैं अभी फ़िलहाल में ये, ये आपको देखने को मिलेगा एट नाइन वन रुपीज़ पे। अब क्वेश्चन आ रहा है इस कई लोगों का कि क्या हमें यहाँ पे एग्जिट कर देना चाहिए, बाइंग करनी चाहिए, फ्रेश बाइंग, या फिर एवरेज कर लेना चाहिए। तो सारे डाउट हम क्लियर करेंगे। हमारा जो अभी मेन पॉइंट होगा वो होगा क्या हमें इस शेयर में एंट्री लेनी चाहिए, एग्जिट करना चाहिए या फिर होल्डिंग अभी और रखनी चाहिए। तो सब कुछ डाउट क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए बात करते हैं जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, इसका नाम है Paytm. यस, one ninety seven communications के नाम से आप इसे जानते होंगे। इसका जो शेयर प्राइस है अभी फ़िलहाल में एट नाइन वन रुपीज़ पे करेंटली चल रहा है। यहाँ पे आप देखोगे लिस्टिंग होती है पंद्रह सौ के पास में, फिर इसने और इसमें देखने को मिला और फिर इसने अपसाइड मूवमेंट दिया। हालांकि बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच चुका था, लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ से अब ये भागने वाला है, दो हज़ार को तो पार कर ही जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। धीरे धीरे ये स्टॉक गिरता गया और आप देखो एक महीने के अंदर बहुत ज़्यादा गिर चुका है। अगर करेंटली आप देखोगे 59% का जो इशू प्राइस था उससे अभी फ़िलहाल में डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो अब मान लीजिए सौ रुपये का अगर इशू साइज था, इशू प्राइस था, तो अभी ये कितने पे देखने को मिलेगा आपको फोर्टी वन रुपीज़ पे। इतना ज़्यादा लॉस हो चुका है लोगों को, लाखों डुबा चुके हैं लोग, करोड़ों डुबा चुके हैं। कई लोगों ने यहाँ पे ख़रीदा कि अब रिवर्सल देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे अगर प्राइस रिवर्सल देखने को मिला तो इसका मतलब ये नहीं कि खरीद लो ये भाग जाएगा। यहाँ पे अगर देखने को मिला तो ये नहीं कि खरीदो वो भाग जाएगा। तो जहाँ भी आपको थोड़ा सा प्राइस रिवर्सल देखने को मिले, ज़रूरी नहीं कि आप वहाँ पे खरीद लो और पूरे रुपए आप उसमें लगा दो।
हालांकि हमें बहुत अच्छे से एनालाइज करना चाहिए, सब कुछ फंडामेंटली भी अच्छे से चेक करना चाहिए। तो स्टॉक जो है डायरेक्टली आप देखोगे नीचे ही आता जा रहा है और करेंटली आपको इस लेवल पे देखने को मिल रहा है। अब क्वेश्चन आता है कि क्या हमें स्टॉक और ज़्यादा नीचे देखने को मिल सकता है और क्या हमें यहाँ पे फ्रेश होल्डिंग, फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए या नहीं। तो देखिए, अगर आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते लेना चाहते हो तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। इसको 920, 950 के पार जाने दीजिए। अब आप कहोगे अरे ये तो बहुत आगे लेवल है, हाँ है, क्योंकि रिस्क भी तो है इस कंपनी में बहुत ज़्यादा। इसमें डाउन साइड और अपसाइड मूवमेंट कभी भी आपको देखने को मिल सकता है। अगर आपको थोड़ा सा यहाँ पे इतना रिवर्सल देखने को मिल गया मिल गया, आपने यहाँ पे एंट्री ले ली और फिर से ये नीचे चला गया, तो एट दी एंड आप क्या करने वाले हो, अपना कैपिटल खोने वाले हो। तो उसके लिए भी हमें अच्छे से एनालाइज करना चाहिए कि किस तरीके से हमें कंपनी देखने को मिल रही है। तो अब क्वेश्चन आता है कि क्या हमें यहाँ पे फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। देखिए, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा है, लेकिन आंसर बहुत कम लोग इसका दे पा रहे हैं। फ्रेश एंट्री के लिए क्या ये स्टॉक अभी सही है या नहीं है? तो मैं तो बस यही कहूँगा कि नहीं, अभी नहीं लेना, इंतज़ार करो इसमें। और अगर इसमें प्राइस रिवर्सल देखने को मिलता है तो एक हज़ार के पास में तो इसे जाना ही चाहिए। 75 के पास ये जाता है और फिर अपसाइड मूवमेंट करता है, तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। लेकिन अगर अभी आप फ्रेश एंट्री की सोच रहे हो तो नहीं, ये सही टाइम नहीं है। और अगर आप यहाँ पे, अगर आपका क्वेश्चन है कि क्या हमें एवरेज करना चाहिए, पोर्टफोलियो में हमारे पहले से ही ये स्टॉक है और क्या हम इस प्राइस पे एवरेज कर लें, तो नहीं, ये भी टाइम आपके लिए भी सही नहीं है। और अगर जो क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या हमें इसे एग्जिट करना चाहिए, तो देखिए अगर आप इतना इंतज़ार कर चुके हो, अगर आप पंद्रह सौ दो हज़ार के लेवल पे अगर आप आईपीओ जब आया था और उसी टाइम से अगर आप उस इसे रखे हुए हो, तो आपके लिए बस इतना मैं कहना चाहूँगा, थोड़ी सी होल्डिंग और थोड़ा सा होल्ड और कीजिए। 875 को अगर ये ब्रेक करता है ये स्टॉक, तब आप इसमें एग्जिट कर सकते हो। लेकिन इसमें आ, सारा डिसीजन आपका ही है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार कंसल्ट कर लेना, क्योंकि बहुत बड़ा आपको लॉस होने वाला है। अगर 875 को ये क्रॉस करता है फिर आप यहाँ पे आ, मेरे हिसाब से एग्जिट कर सकते हो। लेकिन तब भी मैं कहता हूँ आपको वीडियोस जो हैं बहुत ध्यान से देखनी है, स्टॉप लॉस हमेशा रखना है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई अपने कैपिटल को बचाओ, अपने कैपिटल को अगर आप नहीं बचाओगे, मार्केट में अगर जीरो हो जाओगे तो फिर आपके पास सेविंग बचेंगी नहीं कि आप आगे जाके मनी बना पाओ। मार्केट में रुपया बनाने से पहले आपको मार्केट में रुपया बचाना सीखना चाहिए। आपके पास अगर दस हज़ार रुपये हैं तो ऐसा ना हो कि अगर आप आ, मार्केट से घर जाते हो तो आपके पास केवल एक हज़ार रुपये बचे। क्या करोगे आप एक, ए, इस एक हज़ार रुपये का? आप अगर एक हज़ार रुपये लॉस करते हो तो ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ये आप बना सकते हो। लेकिन nine thousand rupees, one thousand rupees अगर आपके पास बचे और नाइन थाउजेंड रुपीज़ और बनाने हैं, जो कि आपका एक्चुअल कैपिटल जो था इस तक आप आ पाओगे, तो फिर ये बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा आपके लिए।
तो ये रहा सर्वदा एनालिसिस किस तरीके से हमें स्टॉक फिलहाल में देखने को मिल रहा है, आपको क्या करना चाहिए ये भी मैंने बता दिया। तो ये रही दोस्तों शॉर्ट वीडियो Paytm के बारे में। अगर आपको डिटेल में समझना है तो कमेंट कर देना, डिटेल में हम Paytm के बारे में समझेंगे। तो thank you for watching this video दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।